ये जो वैलिडिटी की बात है कि हमने सारे खून कर लिए, अब हम सफेद कुर्ता पहन लेंगे और हम बहुत अच्छे बन जाएंगे, नफरती एजेंडे पर कहीं भी पीछे नहीं।
नहीं तो क्या आप ये कह रही हैं कि बातचीत ना हो, संवाद ही ना हो?
नहीं, मेरे नहीं नहीं, संवाद आरएसएस प्रमुख से क्यों? मेरा नहीं, मेरा दूसरा मानना है, देखिए इस समय
नहीं, मेरा ये कहना है, नहीं नहीं, मेरा ये कहना नहीं, नहीं। नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा। इंडिया की बात में आज मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश हमेशा की तरह। और आज जिन तीन मुद्दों की हम आपके सामने बात कर रहे हैं वो तीन मुद्दे कौन से हैं? मुद्दा नंबर एक, क्या नफरती न्यूज चैनल्स पर Supreme Court नकेल कसेगी? मुद्दा नंबर दो, Rahul Gandhi पर अश्लील हमले भारतीय जनता पार्टी के, क्या उनकी भारत जोड़ो यात्रा से बौखला गई है BJP? और मुद्दा नंबर तीन, मुसलमानों के साथ सरसंघ चालक Mohan Bhagwat संवाद कायम करना चाहते हैं। मुसलमानों में से कई लोग उन्हें राष्ट्रपिता तक बता रहे हैं, मगर क्या उनका जो अप्रोच है वो गंभीर है? ये तीन मुद्दे होंगे दोस्तों, मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे Supreme Court के तल्ख तेवर। हम आपको बतलाना चाहेंगे कि Supreme Court ने अपने ऑब्जर्वेशंस में कहा है कि जिस तरह की नफरत परोसी जाती है न्यूज चैनल्स पर, मोदी सरकार उस पर खामोश क्यों है? जो न्यूज एंकर्स हैं, डिबेट्स में न्यूज एंकर्स हैं, उनके रवैये से समाज में नफरत फैल रही है और वो नफरत एडिक्टिव है, लोगों को लत लग जाती है, समाज बर्बाद हो रहा है और ये कार्यक्रम धीमा जहर है। कड़े शब्दों की एक तरह से इस्तेमाल किया गया है। क्या इस खबर का पंच? शुरुआत उर्मिलेश जी से।
अभिसार, मैं समझता हूं कि टेलीविज़न के लिए खासकर, और अब तो मीडिया के लिए भी मैं कहूंगा, क्योंकि Press Council of India is not working properly, तो एक नियामक होना चाहिए, एक रेगुलेटर होना चाहिए, और जिसमें मेरा ये मानना है कि पार्लियामेंट्री रिप्रेजेंटेशन हो, यानी पार्लियामेंट में हर दल के लोग उसमें हों, और दूसरी बात जुडिशरी से रिप्रेजेंटेटिव हों, सरकार के भी हों, और इंडिपेंडेंट इंटेलेक्चुअल्स हों। तो एक इंडिपेंडेंट कमीशन हो जो यूके की तरह तो हो, लेकिन यूके से अलग संरचना उसकी हो। पार्लियामेंट्री रेगुलेशन या पार्लियामेंट्री एक, एक मॉनिटरिंग जरूरी है।
क्या इस खबर का पंच बताएंगी भाषा?
अभिसार, देखिए, मेरा बहुत साफ मानना है कि मामला सिर्फ ऑब्जर्वेशन का नहीं है। यहाँ हमने देखा है कि Supreme Court ऑब्जर्वेशन तो करती है, लेकिन जहां पर उसे न्याय करना है वहां हिचकिचाती है। जैसा अभी हमें सा, सामने आया कि नविका कुमार के मामले में उसने कड़ा फैसला नहीं लिया। मेरा मानना है कि जिस तरह की नफरत है वह ट्रोल आर्मी से भी बढ़कर गोदी मीडिया, कॉरपोरेट मीडिया कर रहा है। इसमें स्ट्रिक्ट एक्शन, अकाउंटेबिलिटी बहुत जरूरी है। सिर्फ बात कहने से काम नहीं चलेगा, जब तक जिम्मेवारी और जवाबदेही ना तय हो। Strict action is the need of hour. Abhisar, क्या है इस पे आपका पंच?
इस खबर पर मेरा पंच यह है कि नफरत की कीमत चुकानी पड़ेगी और इन कार्यक्रमों के जो प्रायोजक हैं, एडवर्टाइजर्स हैं, उन्हें शर्मिंदा करना पड़ेगा। जब तक उन्हें शर्मिंदा नहीं किया जाएगा कि why are you sponsoring hate, तब तक बात नहीं बनेगी। और पब्लिक फंडेड न्यूज मॉडल, यानी कि जनता फैसला करे कि किस तरह की खबरें देखी जाए, उसे बढ़ावा दिया जाना चाहिए। बहरहाल दोस्तों, इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और मैं अपने दर्शकों के सामने तीन चार तस्वीरें पेश करना चाहूंगा जो एक एक करके आपके स्क्रीन पर आ रहा है। पहली तस्वीर देखिए, न्यूज नेशन का ये डिबेट, इस्लाम सिखाता है लव जिहाद का खेल, भड़काऊ। दूसरा देखिए, तिहाड़ में पत्रकारिता का नाम रोशन करने वाला ये पत्रकार, इसने पंद्रह किस्म के जिहाद पर कार्यक्रम कर डाला। तीसरा शो देखिए, जन्मभूमि हमारी राम हमारे, मस्जिद वाले कहां से पधारे। और आप जानते हैं ये शो तब किया गया था जब राम मंदिर पर फैसला ही नहीं आया था। आप जानते हैं ये जो डिबेट्स हुए हैं, नफरत परोस रहे हैं वो एक अलग है, मगर उर्मिलेश जी, इसकी भाषा से साफ तौर पर पता चलता है कि ये राजनीतिक तौर पर प्रायोजित डिबेट्स हैं। दिक्कत यह है कि जब तक राजनीति को फायदा मिलता रहेगा, माफ कीजिएगा, Supreme Court चाहे जो भी कहे, मुझे नहीं लगता कि कोई फर्क, कोई असर पड़ने वाला है।
अभिसार देखो, <clears throat> अभी दो तीन दिन पहले, दो दिन पहले की बात है, बहुत हंसी आई मुझे पढ़कर खबर इंडियन एक्सप्रेस में। हमारे देश के जो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने एशिया पैसिफिक एक ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन है, उसके प्लेटफॉर्म पे ऐसी ऐसी बातें कही जो आमतौर पे इंडियन मीडिया के जो भी वॉच करने वाले, ऑब्जर्व करने वाले लोग हैं, क्रिटिक, वो कहते हैं।
हम्म
मुझे बहुत हंसी आई कि ये क्यों कह रहे हैं क्या, तो मुझे समझ में आया कि इसमें हो सकता है दो चार लोग विदेश से आए हों, या हो सकता है कि एक चूंकि एशिया पैसिफिक नाम है प्लेटफॉर्म का, तो पूरी दुनिया में इस वक्त पिछले कुछ सालों में इंडियन मीडिया की इतनी भद्द पिट रही है, पूरी दुनिया में 180 मुल्कों की लिस्ट में जो हमारा जो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में जगह है वो एक सौ पचासवीं, एक सौ पचासवीं।
हम्म हम्म
कहने के लिए हम लोकतंत्र हैं, लेकिन 180 में 150 नंबर पर हमारा प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है।
हम्म हम्म
आप कल्पना कीजिए। तो मुझे लगा कि हो न हो किसी ने इनको सलाह दी है मा-, माननीय मंत्री जी को कि बहुत बदनामी हो रही है, थोड़ा आप अच्छी बातें आज बोल दीजिए।
हम्म।
अब सवाल इस बात
और इन माननीय मंत्री जी के स्वर्णिम अक्षर कौन भूल सकता है देश के गद्दारों को।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
हम्म बिल्कुल।
तो अरे भाई, कौन नहीं जानता कि जो भारत के टेलीविजन चैनल्स हैं उसमें जो भी कंटेंट है, जो भी ब्रॉडकास्ट होता है, वो इस वक्त आज की, आज की स्थिति में सत्ता संरचना से नियंत्रित होता है।
हम्म
यहां तक कि डिबेट में जो बैठने वाले आपके गेस्ट हैं, उसमें क्या है, एक भारतीय जनता पार्टी का आदमी होगा प्रवक्ता, एक वीएचपी का होगा, एक आरएसएस का होगा, एक विश्वविद्यालय का प्रोफेसर होगा जो संघ का समर्थक होगा, एक प्रवक, एक पत्रकार अगर पहुंच गया तो वो भी सरकार समर्थक होगा, एक
ठीक है, ठीक है। हम्म। और जो एंकर है, और जो एंकर भी, हाँ,
नहीं, और तो और, और तो और अभिसार जो ट्वीट हैं, अब आप ये देखिए, ये जो पूरी लिस्ट है
हाँ।
हम्म,
ट्वीट जो हेडक्वार्टर से आती है तमाम भक्त पत्रकारों के पास, एक ही ढंग के ट्वीट वो लोग करते हैं जिसको लेके हजारों बार हम सब लोग चर्चा, एक ही मतलब कॉमा फुल स्टॉप से लेके स्पेलिंग मिस्टेक्स भी सुधार नहीं पाते बेचारे ये सारे एंकर।
बिल्कुल एक ही ढंग के ट्वीट। वैसे वैसे भाषा, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा यहां Arvind Kejriwal का कि उसने उस शख्स का नाम लिया जिसका जिसका एक खौफ है इन संपादकों में, नाम है उसका हिरेन जोशी।
हिरेन जोशी।
मैं जानता हूं ये काम नृपेंद्र मिश्रा किया करते थे कुछ दिनों पहले तक। हिरेन जोशी का जो खौफ जिसका जिक्र किया, हम जानते हैं कि अतिशयोक्ति नहीं थी जो बात वहां Arvind Kejriwal कह रहे थे, मगर मैं यहां पर कह रहा हूं, आपने जिक्र भी किया कि टाइम्स now Navbharat की जो संपादक है उन्हें क्लीन चिट मिल गई। आपने देखा Nupur Sharma आज तक पूछताछ नहीं हुई। न्यूज 18 का वो पत्रकार जिसने झूठ बोला था कि भाई जहांगीरपुरी में बुलडोजर चला, उसके बदले में अलवर में मंदिर गिरा दिया गया।
जी।
और फिर जी न्यूज का वो पत्रकार, जब भी पुलिस इनसे पूछताछ करने जाती, भारतीय जनता पार्टी की मशीनरी इन्हें बचाती।
जी।
आपको याद है मालवीय ने, अमित मालवीय ने एक डिबेट में कहा था कि हम तो इन्हें बचाएंगे। तो ये तो नियत है भाषा, ये तो नियत है।
जी, और खुलेआम, और खुलेआम मतलब उसमें सबसे जो तकलीफ की बात है अभिसार कि हम जान रहे हैं कि आज की तारीख में सिद्दीक कप्पन जैसा पत्रकार जेल में है, दो साल से अधिक समय हो गया वह शख्स जेल में है, Supreme Court सब कुछ करने के बाद जमानत नहीं मिल पा रही है।
हम्म हम्म
वहीं पर और अनगिनत पत्रकार जो रीजनल लैंग्वेजेस से जुड़े हुए हैं, जो क्षेत्रीय भाषाओं इलाकों में रहते हैं, वो जेल में हैं।
हम्म
लेकिन आप देखिए कि ये लोग जिनके अपराध कैमरे पर प्रूवन है, मैं कह रही हूं छोटी बात नहीं है, फेक न्यूज आप खुलेआम, आप Rahul Gandhi का भाषण गलत करके डिस्टॉर्ट करके चलाते हैं, सब कुछ हो रहा है, लीगल फाइट हो रही है, और तब इतनी नरमी इनके प्रति, इतना दुख कि इनकी गिरफ्तारी ना हो, मोहम्मद जुबैर की गिरफ्तारी हो जाती है, साबित हो जाता है कि उस शख्स ने कोई गलत काम नहीं किया, लेकिन कोई अकाउंटेबल नहीं।
कैमरे पर हैं, झूठ, फेक न्यूज, भड़काऊ दंगे फैलाना। हम्म हम्म बिल्कुल।
इसीलिए मेरा मानना है कि Supreme Court को भी यह सोचना जरूरी है कि मामला सिर्फ ऑब्जर्वेशन से अब कंट्रोल में नहीं आएगा। ये जो ट्रोल आर्मी है, ये जो फेक न्यूज की ट्रोल आर्मी है, वो बिल्कुल पीछे से खबरें आ रही हैं।
हम्म हम्म
जब तक यहां पर जवाबदेही नहीं होगी, एक दो लोग गिरफ्तार नहीं होंगे, आप कैसे भूल सकते हैं हम सब कि जब मामला आता है गिरफ्तारी का तो किस तरह से नोएडा पुलिस अपने पसंदीदा पत्रकार को बचाने के लिए पहुंच जाती है।
हम्म बिल्कुल, उसी का जिक्र मैंने किया। और उर्मिलेश जी, क्या क्या इसका फैक्टर ये है, चाहे Anurag Thakur कह रहे हों, चाहे Supreme Court का ये ऑब्जर्वेशन है, क्या आपको लग रहा है कि भारत को जो इसके इंटरनेशनल कॉस्ट हैं, Nupur Sharma एपिसोड के बाद मध्यपुर में जो पूरी प्रतिक्रिया हुई, क्या उस इंटरनेशनल कॉस्ट से एक हल्का सा रीथिंक हो रहा है भारत सरकार के उसमें, या चुनाव आते ही बैक टू नॉर्मल हो जाएगा?
तो ये एक बहुत चिंता की बात है।
देखिए, दुखद यह है अभिसार कि भारत सरकार में कोई रीथिंकिंग, कोई थिंकिंग नहीं है कि कैसे इसको करेक्ट किया जाए, कैसे हम अपने कोर्स को बदलें, कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करें। और एक और बात अभिसार मैं इसमें कहूँगा कि दुनिया के जिन देशों में भी डेमोक्रेसी डिरेल हो जाती है, डेमोक्रेसी जब वो पटरी से उतर जाती है तो जो प्रेस है वो भी फ्री नहीं रह पाता, रिलेटिव फ्रीडम भी नहीं रहती है।
हम्म
मैं ये तो कभी नहीं कहूँगा कि आज़ादी के बाद इस देश में पूरी तरह प्रेस फ्री था, बिल्कुल नहीं था। बहुत सारे रेगुलेशंस, बहुत सारे तौर तरीके, बहुत सारी बंदिशें थीं, लेकिन आज जो स्थिति है वो बेइंतहा है, एक्सट्रीम पर है। और मेरा ये मानना है कि जब तक आप पॉलिटिकल सिस्टम में डेमोक्रेसी जो गायब हो रही है, जब तक उसको आप रास्ते पर नहीं लाते, यानी मीडिया की फ्रीडम भी बेसिकली जो पॉलिटिकल जो स्ट्रक्चर में आपकी समस्या है उससे जुड़ी हुई है।
हम्म
और जब तक इसको, जैसे आप उदाहरण के तौर पे आप कह रहे हैं ना कि आप विज्ञापन न दें उसको, लोग क्यों मानेंगे आपकी बात?
हम्म
मान लीजिए प्रेस काउंसिल कहता है कि आप विज्ञापन मत दीजिए, कारपोरेट कभी नहीं मानेगा प्रेस काउंसिल की बात। और, और इस
आप, आप मैं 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 आप ही की बात को आगे बढ़ा रहा हूं। मैं आपको एक मिसाल देता हूं। देश के दूसरे सबसे धनी व्यक्ति मुकेश अंबानी, उनका न्यूज चैनल और उस न्यूज चैनल से लगातार जिस तरह की खबरें आती, उस न्यूज चैनल के पत्रकार पर झूठ बोलना दंगे भड़काने जैसी चीजें हैं, और ये देश के दूसरे सबसे धनी व्यक्ति के न्यूज चैनल की हालत है।
एग्जैक्टली अभिसार, वही मैं कह रहा हूं कि कारपोरेट जो है वह उसका सत्ता संरचना से गहरा रिश्ता है और ये दोनों मिलकर चला रहे हैं पूरे सिस्टम को।
हम्म चलिए। हाँ।
तो ऐसी स्थिति में मीडिया को कारपोरेट जैसा चाहेगा, पॉलिटिकल मास्टर्स जैसा चाहेंगे, मीडिया वैसा ही करेगा।
हाँ।
इसके लिए, इसीलिए मैं कह रहा हूं बार बार कि इसके लिए एक इंडिपेंडेंट सिस्टम जरूरी है और वो पार्लियामेंट्री रेगुलेशन के साथ साथ जो गणमान्य लोग होंगे जिनका चयन सरकार न करे, जुडिशरी से हो, और साथ में
हम्म चलिए, मैं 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 त्वरित,
लेकिन
साथ में सरकार के रिप्रेजेंटेटिव भी हों।
सुनिए सुनिए, मैं मैं दो दो और मुद्दों की त्वरित बात करना चाहता हूं क्योंकि इस सेगमेंट में बहुत ज्यादा वक्त नहीं है। आ, पहली बात, मुझे लगता है पीपल्स मूवमेंट की, मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा, पीपल्स मूवमेंट की जरूरत है। हमने देखा किसानों ने गोदी मीडिया की किस तरह से धज्जियां उड़ा दी, बैंड बजा दी, सही शब्द का इस्तेमाल किया।
बैंड बजा दी,
मुझे लगता है कि बच्चों को अपने उन नफरती न्यूज एंकर्स के पास आकर सवाल पूछने चाहिए, नेताओं के बच्चों को ये सवाल पूछने चाहिए। ये एक पीपल्स मूवमेंट है जिसे आना पड़ेगा।
क्योंकि देखिए, हाँ हाँ, और इसके साथ साथ जो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, देखिए इस समय ये जंक्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपने किसान आंदोलन की बात कही अभी सर, उसके साथ साथ देखिए जो डिफरेंट डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, जो न्यूज़ चैनल्स हैं, जो सोशल मीडिया में इंटरवेंशन है सही खबरों को लेकर, फर्जी खबरों की पड़ताल करके तुरंत बताना कि ये वीडियो खब, आ, आ, नकली है, ये सारे जो मिशन हैं इन्हें एक मूवमेंट के तौर पर बिल्डअप करना।
हम्म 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 हाँ
और आपका कहना सही है, मुझे लगता है कि आज की तारीख में जवाबदेही, ये सब लोग जब भाषण देने जाते हैं सेलिब्रिटी के तौर पे, नफरती एंकर्स घूमते हैं, तब वहां पर एक टीम हो जो हस्तक्षेप करे और बताए कि आपने ये गलत किया, जैसे किसानों ने किया, हमें गोदी मीडिया नहीं चाहिए, आप वहां के पत्रकार हैं तो हम आपको एंट्री नहीं देंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
मुझे लगता है ये जब तक नहीं होगा, और जनता जान रही है, मुझे इस बात में खाली एक सुकून मिलता है कि जनता के पास ये टीवी चैनल्स एक्सपोज्ड खड़े हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। आ, मगर जैसे कि मैंने कार्यक्रम में कहा था कि एक पब्लिक फंडेड न्यूज मॉडल को मजबूत करने की जरूरत है। आप ना भूलें कि ब्रिटेन में लाइसेंस फीस के आधार पर बीबीसी चलता है, उसमें सरकार का कोई दखल नहीं होता है। हालांकि ब्रिटेन की डेमोक्रेसी हमारे देश के मुकाबले कहीं ज्यादा गंभीर और मजबूत है, मगर बीबीसी का एक मॉडल लाइसेंस फी मॉडल है जिसमें जनता उसके लिए पैसे देती है और सरकार का कोई दखल नहीं होता। काश ऐसा कोई न्यूज चैनल हमारे देश में भी बन पाए। आज का दूसरा मुद्दा है Rahul Gandhi पर हमला। जी हां, Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। Sambit Patra ने जो उन पर हमला किया, ये तस्वीर देखिए, एक प्यारी सी लड़की का हाथ पकड़ के Rahul Gandhi जा रहे हैं, मगर Sambit Patra ने इसमें भी धार्मिक तुष्टिकरण जोड़ लिया। कुछ दिनों पहले एक और तस्वीर थी जहां Rahul Gandhi अपनी भांजी के साथ बैठे हैं और उस पर भी वाहियात और अश्लील टिप्पणी BJP के तमिलनाडु के प्रमुख ने की और लगातार निशाना उन पर जारी है। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत हम करना चाहेंगे उर्मिलेश जी से।
अब सर मैं समझता हूँ कि Rahul Gandhi से आरएसएस और BJP की सबसे ज़्यादा जो एक कोप है, उनका उनका जो गुस्सा उन पर होता है, खीस जो है, वो इस कारण है कि एक तो देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के वो नेता हैं, सर्वमान्य नेता हैं, उनकी हाल के दिनों में इस यात्रा से पॉपुलैरिटी बढ़ रही है और आरएसएस BJP पर वो कंसिस्टेंट हैं उसके विरोध में, आइडियोलॉजिकली इसको खारिज करने में, तो उनके खिलाफ तमाम तरह की इस तरह की चीज़ें वो लाते रहते हैं ताकि जनता के बीच में वो माहौल बनाए कि नेहरू जी के कपड़े पेरिस में धुलते थे। मतलब झूठ को इतना ज़्यादा स्थापित किया जाए कि लोग विश्वास करने लगे। तो ये खेल है दरअसल।
क्या है इस खबर का पंच? भाषा आप भी बताएं।
देखिए, एक बात बहुत साफ है कि शायद Congress को भी इतनी उम्मीद नहीं रही होगी कि इस यात्रा से इतनी जल्दी, अभी सिर्फ दो राज्यों के भीतर ये यात्रा चल रही है, इतनी बौखलाहट भारतीय जनता पार्टी में आ जाएगी और Bharatiya Janata party below the belt इस तरह से शर्मनाक ढंग से हमला करने लग जाएगी। मुझे लगता है ये बौखलाहट बहुत साफ है और उससे यह भी पता चलता है कि लगातार इस यात्रा को नाकाम करने या बदनाम करने की साजिश वे हर स्तर पे जाके कर सकते हैं। अभिसार, क्या है आपका पंच?
मेरा इस खबर पर पंच ये है कि यकीनन ये Rahul Gandhi पर हमला है, उनसे बौखलाहट है, मगर उससे भी ज्यादा ये भारतीय जनता पार्टी की महिला विरोधी सोच को बतलाती है, बच्चों के प्रति संवेदनहीनता को बताती है कि आप इस तरह का बयान दे सकते हैं और आपके अंदर इतनी भी नैतिकता नहीं है कि आपके इस बयान के क्या मायने हैं। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, आप कह सकते हैं कि Sambit Patra जो हैं वो अनाप शनाप हरकतें करते हैं टीवी डिबेट में, कहीं वो ए मुल्ला जी मुल्ला जी करके चिल्लाते हैं, कहीं वो उई उई पुई पुई करके चिल्लाते हैं, मतलब he is a cartoon cartoon मेरे हिसाब से। मगर हैं वो एक प्रवक्ता और वो एक सोच दिखाई दे रही है, चाहे उनकी IT cell हो, चाहे Sambit Patra हो, तमाम जगहों पर। मगर उससे भी गहरी बात, आप एक बच्ची पर कमेंट करने से भी नहीं चूक रहे हैं, आपके जहन में वो नैतिकता भी नहीं है।
अभी सर देखो, आ, आ, इस तरह के जो लोग हैं, जो पॉलिटिशियंस जो अनाप शनाप बोलते रहते हैं, जिनकी आदत में शुमार हो गया है कुछ भी कह देना, उनके लिए आ, मैं नहीं समझता हूँ कि ये जो जिस बात को आप सामने ला रहे हैं कि एक लड़की के बारे में इस तरह से बात करना, उनकी भांजी के, मैंने वो तस्वीर देखी है Rahul Gandhi का अपनी भांजी से, हाँ प्यारी तस्वीर है,
कितनी प्यारी तस्वीर है, अपनी भांजी की मेहंदी देख रहे हैं।
और मेरा तो कहना है कि नहीं, मेरा कहना है भांजी ना भी हो तो
हाँ
हाँ,
हाँ हाँ, और और वैसे भी
तो भी आप किसी भी लड़की को कैसे इस तरह से
एग्जैक्टली।
वैसे भी एक आदमी के लिए उसकी भांजी कितनी प्यारी होती है, अब हम सब जानते हैं।
हमला कर सकते हैं।
आ, कई बार तो अपनी बेटी से भी ज़्यादा दुलार लो अपनी भांजी को लोग करते हैं।
हम्म हम्म
तो लेकिन जिस तरह की टिप्पणी है इतनी अमानवीय है, इतनी क्रूर, मैं कहूँगा विद्रूप, इसके लिए सबसे बेहतर शब्द है विद्रूप, मानवीय मूल्यों का विघटन जिसको आप कहते हैं कि जैसे कोई मूल्य ही नहीं रह गया है आपके, आप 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 राजनीति में मूल्यविहीन हो गए हैं, आपके पास कोई कल्चरल वैल्यू नहीं रह गया है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये लोग कल्चर का बात करते हैं, कहते हैं कि हम संस्कृति के रखवाले हैं, हम सांस्कृतिक सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के वो हैं, हम हिंदुत्व के।
हम्म हाँ, हम्म, संस्कारी हैं। हाँ हाँ।
अरे भाई, क्या आपकी संस्कृति यही है कि आप एक बच्ची को, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, ईसाई हो, मैं तो कहता हूं किसी भी धर्म की हो, आप इस तरह के बिहेवियर, what nonsense.
हम्म। सर, यही वो सोच है जिसने ऑनलाइन बोली मुस्लिम लड़कियों की लगाई थी, तो फिर क्या हमें संस्कार का परिचय देंगे? भाषा में आपसे यह भी जानना चाहता हूं कि देखिए, दक्षिण भारत में तो Rahul Gandhi को बहुत जबरदस्त प्रतिक्रिया मिल रही है और वो बौखलाहट भी देख रहे हैं, और शायद BJP की बौखलाहट इसलिए भी है कि अभी वो BJP गढ़ Karnataka में प्रवेश करने वाले हैं, डर इसी बात का है। और Karnataka में आपको याद है वो अभी एक आंदोलन चल रहा है PayCM, मतलब 40% का जो कमीशन का जो एक, एक जो चर्चा है वो हावी हो रही है BJP पर, और PayCM को लेकर एक आंदोलन चल रहा है वहां पर।
PayCM, हम्म।
तो क्या BJP की बौखलाहट इसलिए भी है कि Congress या Rahul Gandhi अब BJP गढ़ में प्रवेश कर रहे हैं और डर यह है कि वहां पर भी वैसी सफलता ना मिले?
हाँ, और इसके साथ साथ मुझे लगता है कि देखिए, एक तो जो है कि ये डर है, बौखलाहट है जो बहुत साफ दिखाई दे रही है।
दूसरा, उनकी सोच इतनी विकृत है, जो लोग बलात्कारियों को संस्कारी बताते हैं, मतलब मुझे लगता है इससे ज्यादा क्या पराकाष्ठा हो सकती है कि वो संस्कारी ब्राह्मण बता रहे थे बिल्किस के बलात्कारियों और हाँ
हम्म। हम्म। आठ आठ साल की मासूम लड़की के बलात्कारियों के पक्ष में रैली निकाल रहे थे भाई।
रैली निकाल रहे थे कठुआ में। तो ये जो पूरा का पूरा एक दृश्य है, तो ये तो दिमाग का सॉफ्टवेयर उनका विकृत है, स्त्री विरोधी है।
हम्म। हम्म।
और मुझे दूसरी चीज लगती है कि उन्होंने तकरीबन मान लिया था कि Congress, Rahul Gandhi विपक्ष खत्म है।
हम्म।
तो जैसे ही उनको लग रहा है कि इतने लोग हैं, ये जो फोटोज तस्वीरें तमाम दबाव के बावजूद आ रही हैं, वो भी उनको हजम होनी बहुत मुश्किल हो रही है। देखिए, हाजमा भाजपा का खराब हो रहा है, इसके लिए वो अलग-अलग पैतरे चला रही है।
हम्म।
एक तरफ आरएसएस को खोल रही है, एक तरफ अपने ट्रोल आर्मी को खोल रही है, मीडिया लगातार चल रहा है, बीच में चीता आ रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीजें इनके केंद्र में जो बौखलाहट है वह भारत जोड़ो यात्रा को मिल रही पब्लिसिटी है।
हम्म। और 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 Congress और Congress एक और हमला कर रही है कि अभी तो पंद्रह दिन की यात्रा हुई है, भागवत जी पहुंच गए मुसलमानों से संवाद करने, Anurag Thakur जो है वो मीडिया में जहर जहरीले डिबेट्स की बात करने लग गए, तो अभी तो पंद्रह दिन की शुरुआत है, आगे ना जाने क्या होगा। तो Congress भी कमजोर नब्ज पे हमला बोल रही है।
और मैं तो बड़ा ताजुब किया देखकर कि एक मौलाना साहब ने उनको राष्ट्र <laughs> पिता कहा।
हम्म।
अब अभी तक तो राष्ट्रपति ही भारत में कई हुए थे, हैं, लेकिन अब राष्ट्रपिता दो हो गए।
हाँ, हाँ, ठीक है,
तो इतने हास्यास्पद है, क्या माहौल बनाया जा रहा है देश में, अद्भुत है।
चलिए, तो इसी से जुड़ा हमारा तीसरा मुद्दा है। मोहन भागवत पांच मुस्लिम बुद्धिजीवियों से मिलते हैं और उसके बाद वो एक मस्जिद पहुंच जाते हैं। वहां के जो धर्मगुरु हैं वो ये तक कहते हैं कि मोहन भागवत राष्ट्रपिता हैं, मगर मोहन भागवत साथ ही साथ ये भी बयान देते हैं कि गौ हत्या पर मुसलमान अपनी राय स्पष्ट करे। मगर मेरा यह कहना है कि मोहन भागवत जी पहले ये तो कहें कि गौ हत्या पर BJP का क्या मानना है, क्योंकि BJP गौ को माता मध्य प्रदेश और यूपी में तो मानती है, मगर गोवा में भूल जाती है, तब गौ माता नहीं है। तो इस खबर का क्या है पंच, शुरुआत आपसे करना चाहेंगे उर्मिलेश जी।
देखो अभिसार, मैं समझता हूं कि आ, मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स का आरएसएस चीफ से या भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता से मिलना, मैं इसको कोई गलत नहीं मानता, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। सवाल इस बात का है कि इस मुलाकात को आरएसएस और BJP सिर्फ अपने फायदे और उसके इंटेलेक्चुअल्स सिर्फ अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं या देश में समरसता के माहौल को थोड़ा सा थोड़ा सा प्रोटेक्ट करने की कोशिश में लगाते हैं, ये असल सवाल है। मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स को भी ये बात समझनी चाहिए।
जी, क्या है इस खबर का पंच, भाषा बताएं।
देखिए, इसमें मेरा साफ मानना है कि इन लोगों का मोहन भागवत से मिलना तकरीबन उसी तरह से है जिस तरह से नाजी या हिटलर से मिलने यहूदी पहुंचे जान और माल की रक्षा के लिए। तो ये बहुत साफ है कि डैमेज कंट्रोल, भाजपा को जो डैमेज कंट्रोल है, जिस तरह से नफरती एजेंट के पार्टी के रूप में वो स्थापित है, वहां आरएसएस अब आगे आ रही है यह बताने के लिए कि हम रक्षक हैं, और यहां पर आरएसएस अपनी वैलिडिटी यानी अपनी मान्यता को स्थापित करने, अपना कद को बढ़ाने के लिए बहुत पुरजोर कोशिश कर रही है, जिसमें ये लोग एक एजेंट के तौर पे जो पांच लोग गए हैं वह काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभिसार, आप कैसे देखते हैं, आपका क्या पंच है?
इस खबर पर मेरा पंच यह है कि मोहन भागवत जी के रवैये में गंभीरता की कमी, संजीदगी की कमी दिखाई देती है, क्योंकि अगर आप संवाद कायम कर रहे हैं तो समानांतर तौर पर आप एक और बयान देते हैं गौहत्या पर या हिंदुओं को जिस तरह से काफिर बताया जाता है उस पर आप अपना रुख साफ करें। कल को आप ये भी कह सकते हैं कि मुगलों के लिए मुसलमान माफी मांगे, तो और हो भी यही रहा है, ये अतिशयोक्ति नहीं है, हो भी यही रहा है। तो एक संजीदगी की साफ तौर पर कमी साफ तौर पर दिखाई देती है। भाषा, आपने कहा कि एजेंट हैं, मैं कहता हूं कि भाई संवाद कायम करने में दिक्कत क्या है? वो नुमाइंदे ना है मुसलमान के, वो एक अलग बात है, मगर मैं कहता हूं मुसलमानों के नुमाइंदे है कौन इस देश में?
नहीं, मैं दूसरी बात कह रही हूं अभिसार। देखिए, मेरा ये कहना है कि इस समय जो मुलाकात का समय रखा गया है उससे क्या मैसेज आ रहा है? पहला, भारत जोड़ो यात्रा जो चल रही है उसका काउंटर पेश करने के लिए कि मुसलमान सारे Congress के साथ या BJP से नाखुश नहीं है, पहला ये।
हम्म
और दूसरा, आरएसएस की जो पृष्ठभूमि है, जो विचारधारा है, वह दो राष्ट्र में विश्वास करने वाली गोलवलकर की पार्टी है, संगठन है। और आज की तारीख में जो नफरत फैली हुई है, जो लिंचिंग मॉब उतर रही है हर जगह, उत्तर प्रदेश से लेकर Karnataka तक में, जहां Karnataka में अभी यात्रा जा रही है, वहां पर आप कहीं माफी नहीं मांगते।
हम्म
आप कहीं आरएसएस प्रमुख ने कहा इन पांच लोगों से कि आपके ऊपर जो जाति हम कर रहे हैं वो गलत है, नहीं।
हम्म
तो मुझे लग रहा है कि ये, इसलिए मैं कह रही हूं कि ये जो माहौल या ये जो तस्वीर पेश करने की कोशिश की जा रही है, ये अपने आप में बहुत खतरनाक है।
यानी कि यानी कि भाषा भाषा जिस शब्द का यहां इस्तेमाल नहीं कर रही है वो है स्टॉकहोम सिंड्रोम। यानी कि अगर आप, आप आपको कोई किडनैप कर ले तो वो किडनैप करने वाला ही आपका मसीहा बन जाता है। क्या आप इत्तेफाक रखते हैं भाषा?
राष्ट्रपिता वरना क्यों कहा? मैं कह रही हूं इससे ज्यादा आप शक्ल देखिए, आप वीडियो देखिए, जिस तरह से वो राष्ट्रपिता कहते हैं कि राष्ट्रपिता जो भी कहें, आंखें नीचे हैं, राष्ट्रपिता जो भी कहें हमें मंजूर है।
नहीं नहीं, मगर एक नहीं, मगर मैं ये पूछना चाहता हूं, अगर अगर कोई डर भी गया है तो क्या उस डर के सहारे उसे संवाद करने का हक नहीं है?
ये एक सबॉर्डिनेट मानसिकता की बात है।
वो संवाद करेगा ना, संवाद तो करने का अधिकार है, करे वो अपने तरीके से।
देखो देखो अभिषेक, जो पांच लोग मिलने गए थे वो मुस्लिम समाज से आने वाले कुछ ऐसे जाने पहचाने इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनमें एक दो ऐसे भी हो सकते हैं जिनसे हमारे आपके मतभेद हो सकते हैं किसी विचार पर, लेकिन ये लोग इस्टेब्लिश्ड लोग हैं समाज में और इनकी एक से है। इन्होंने प्रशासन के विभिन्न पदों पर रहते हुए कुछ बेहतर परफॉर्मेंस भी की है, ऐसा नहीं है कि नहीं की है। इन्होंने अनेक मुद्दों पर लगातार ये कॉलम लिखते हैं, तो ऐसे लोग गए हैं, पहली बात। दूसरी बात और तीसरी बात यह है कि मेरा मानना है कि माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो लोग होते हैं समाज में, अगर वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो हैं, अगर वो डायरेक्टली इंटरेक्शन उनसे नहीं है और उनको ये मालूम है कि पर्दे के पीछे कोई और शक्ति इनको आ, इनको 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 चलाती है और उनसे वो एक सम, संवाद संवाद हाँ।
चलाती ना भी हो मगर संवाद हो। मोहन भागवत का संवाद तो है ना प्रधानमंत्री मोदी से।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ वही मैं कह रहा हूँ। तो अगर वो संवाद करने का फैसला करते हैं तो मैं इसको गलत नहीं मानता और ऐसे इंटेलेक्चुअल्स को उनका पर्दाफाश अभी तक नहीं हुआ है।
हम्म। हाँ।
उनका जैसे हम मान लो, जैसे भाषा कह रही है कि ये गलत है, तो लेकिन अभी तक तो कोई उससे निकला नहीं है गलत।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
तो इसका मतलब यह है कि हम कठोर फैसले न दें उनके बारे में। अगर हम पहले ही उनको कह देंगे अरे ये तो बड़ा गलत है, गलत है, गलत है, तो ये मैं समझता हूं कि एक अच्छी पहल पर उनकी तरफ से ये अच्छी पहल है।
ठीक है,
आप
मैं
बताइए भाषा, जवाब
आ,
किसकी तरफ से अच्छी पलक
दीजिए इसका।
ए, एक सेकंड,
है?
ठीक है, नहीं आप बात कह चुके आप, आप जवाब
एक सेकंड, आप कठोर
जी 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 जी
दीजिए।
फैसला दे रही है ना, आपको वेट करना चाहिए कि
नहीं
ठीक है,
नहीं नहीं, मेरा देखिए देखिए
क्या इससे कोई
हाँ बोलिए।
मेरा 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 एक बहुत साफ मानना है उर्मिलेश जी और अभिसार कि इसमें अच्छा फैसला जो होना था वो हो गया।
राहत मिलती है।
उसमें अच्छी चीज जो वो दिखाना चाहते थे उन्होंने दिखा दी कि Mohan Bhagwat is so liberal कि वो एक जाते हैं मस्जिद में और वहां पर सारी चीजें करते हैं। ये ये मैसेज मेरा मानना दूसरा है। अकाउंटेबल कौन? एक तो आरएसएस को आपने वैलिडिटी दी, उस आरएसएस को जो भारत में हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए 2025 की बातें कर रही है, और दूसरी बहुत अहम चीज, मुसलमानों के ऊपर जो 2014 से सीधे सीधे लिंचिंग मॉब है अभिसार, उसकी जवाबदेही कौन? ये जो वैलिडिटी की बात है कि हमने सारे खून कर लिए, अब हम सफेद कुर्ता पहन लेंगे और हम बहुत अच्छे बन जाएंगे, नफरती एजेंडे पर कहीं भी पीछे नहीं।
नहीं तो क्या आप ये कह रही हैं कि बातचीत ना हो, संवाद ही ना हो?
नहीं मेरे नहीं नहीं संवाद आरएसएस प्रमुख से क्यों? मेरा नहीं, मेरा दूसरा मानना है, देखिए इस समय जब नहीं, इस समय जब गुस्सा, देखिए एक हिंद नहीं नहीं अभिसार
नहीं, मेरा ये कहना है, नहीं नहीं, मेरा ये कहना, नहीं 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 नहीं, जब वैचारिक स्तर पर भाषा नहीं, जब वैचारिक स्तर पर आपको एक संस्था इंस्पायर करती है तो देखिए हम एक छद्म डेमोक्रेसी कह सकते हैं इंडिया को, मगर मैं कह रहा हूं संवाद तो जरूरी है ना।
नहीं, संवाद किस, देखिए संवाद में आप खुद मान रहे हैं कि बराबरी नहीं है, संवाद में वो कह रहे हैं कि हमें ये, ये करना।
हम्म
मेरा दूसरा कहना है कि इस समय का जो संवाद है वह संदेश क्या दे रहा है?
हम्म
वह संदेश ये दे रहा है कि जितनी भी नफरतें हुई हैं, जितनी भी हत्याएं हुई हैं, मुसलमानों पे अत्याचार हुए हैं, उन सब पे व्हाइट वॉश करने की जो तैयारी है ये खतरनाक, क्योंकि जिम्मेदारी कहीं नहीं आई, जिम्मेदारी जवाबदेही कहीं नहीं आई।
आप इत्तेफाक रखते हैं इस बात से उर्मिलेश जी? उर्मिलेश जी आप इत्तेफाक रखते हैं इस बात से? हाँ
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं इत्तेफाक रखता। देखो, मेरा ये कहना है कि आरएसएस की आइडियोलॉजी से सौ फीसदी मैं असहमत हूँ और लगातार लिखता बोलता हूँ, आप जानते हैं, हम सब आप भी करते हैं। लेकिन मेरा ये कहना है कि आज की तारीख में Bharatiya Janata party elected elected ruling ruling party है इस देश की।
हम्म
जनता ने उसको चुना है, हम पसंद करें ना पसंद करें।
तो हम
संवाद तो करना ही पड़ेगा।
तो अगर हाँ अगर वो डायल मैं मैं एक
संवाद उनसे करेंगे ना, हम संवाद उनसे करेंगे।
चलिए।
एक सेकंड, मैं अगर डायलॉग अगर हम कर रहे हैं उनसे कर रहे हैं या उन लोगों से कर रहे हैं जो उस पार्टी को चलाते हैं, इसमें मैं कोई गलत नहीं देखता।
हम्म
सवाल इस बात का है कि कौन किसको इस्तेमाल कर रहा है। अगर एक सेकेंड, अगर ईस्टर्न यूपी में, वेस्टर्न यूपी में, सेंट्रल यूपी में योगी महाराज की सरकार को बुलडोजर चलाने से तनिक भी अगर रोकते हैं आरएसएस प्रमुख अपने को दिखाने के लिए ही सही, तो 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 उसमें कोई गलती नहीं है कि अगर बुलडोजर चलाने से थोड़ी सी राहत मिल जाती है, न्यायालय नहीं दे पा रहा है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इसमें
हम्म
लेकिन
आगे नहीं आ पा रही है,
हालाँकि हालाँकि इसके जरिए
मुसलमानों को,
इसमें कोई गलत नहीं
डेमोक्रेसी,
मुसलमानों, लेकिन
है।
ये डेमोक्रेसी का अपमान है एक तरह से।
मुसलमानों को तो दोयम दर्जे, मुसलमानों को दोयम दर्जे का नागरिक बताने वाली बात है।
मैं नहीं, सुनिए, वक्त खत्म हो रहा है। भाषा भाषा।
देखिए, एक चीज मैं खाली कहूंगी कि अगर हम ये मान लें कि मुसलमान हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाएगा और कहेगा कि थोड़ी हमें राहत दे दो, तो ये भारतीय लोकतंत्र के लिए इससे शर्मनाक क्षण
हम्म
नहीं नहीं तो आप
नहीं,
नहीं होगा
आप चाहती
इसलिए मैंने शर्म लोकतंत्र का
जहां पे हम राहत
क्या है, आप चाहती क्या है?
इस्तेमाल किया।
नहीं, बराबर बराबर के लोग हैं जी।
डायलॉग डायलॉग करना बुरा नहीं है, डायलॉग करना बुरा नहीं है।
डायलॉग तो नहीं, लोकतंत्र
कौन सी पॉलिटिकल पार्टी इस देश की है जो आज मुसलमानों के पक्ष में खुलकर आ रही है, इस डर से नहीं आ रही है कि हिंदू पोलराइजेशन हमारे खिलाफ हो जाएगा।
हम्म कोई नहीं, बिल्कुल। हम्म
एक जमाना था जब लोग सच के लिए खड़े होते थे, आज सच यह है कि केवल कुछ इंटेलेक्चुअल्स बोल रहे हैं जिनकी जिनकी समाज में कोई
हम्म
नहीं नहीं, मुझे ऐसा नहीं
सुनिए वक्त, सुनिए
कोई है
लगता कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज वहां हैं।
सुनिए सुनिए, वक्त खत्म हो रहा है। मैं एक बहुत गंभीर सवाल पूछना चाहता हूं। ये जो संवाद चल रहा है, 20-20 सेकंड, 20-20 सेकंड दोनों जवाब देंगे मुझे।
आप मुस्लिम बनकर देखो।
ये जो संवाद चल रहा है मोहन भागवत का, क्या इसके पीछे Amit Shah और प्रधानमंत्री मोदी की रजामंदी है? शुरुआत आप करें, 20 सेकंड आपके पास है, बताइए।
देखिए, मेरा मानना है कि ये पूरी तरह से प्लान्ड है ताकि भाजपा का जो डैमेज कंट्रोल है उसमें आरएसएस मददगार के तौर पे सामने आए कि हम इतने मुस्लिम विरोधी नहीं है। यह कोशिश मोदी और Amit Shah आरएसएस के साथ मिलकर कर रहे हैं।
उर्मिलेश जी, क्या इसमें मोदी और Amit Shah का कोई किरदार है? क्योंकि देखिए, ultimately the buck stops with प्रधानमंत्री मोदी और Amit Shah.
देखिए, मुझे नहीं मालूम कि इसमें क्या है, क्योंकि क्योंकि इन्होंने एक्सप्लेन कभी नहीं किया, दोनों पक्षों में से किसी ने नहीं किया, तो ऐसे में हम अंदाज नहीं लगा सकते। एक जर्नलिस्ट होने के नाते, एक नागरिक होने के नाते मेरा मानना है कि आज की तारीख में चाहे जितने जितने किस्म के लोग हो, उनसे डायलॉग अगर हो रहा है, खासकर माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग अपने प्रोटेक्शन के लिए कर रहे हैं, तो ये उनकी मजबूरी है।
जी। हम्म
और ऐसे में हम उनको बिल्कुल रिजेक्ट नहीं कर सकते, अरे ये तो आरएसएस को मजबूत कर रहे हैं। ये मैं समझता हूं कि ये बेहद कठोर फैसला देना है उन इंटेलेक्चुअल्स को, जब तक कि वो घुटना नहीं टेक देते या स्ट्रेंथन नहीं करते उस संगठन को, ये वो अपने लिए कर रहे हैं।
हम्म ठीक है, बुनियादी तौर पर बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। बुनियादी तौर पर मैं जानता हूं कि बतौर लोकतंत्र भारत पर सवाल उठ रहे हैं, कुछ लोग इसे अब एक छद्म लोकतंत्र बता रहे हैं, आ, मगर हकीकत यह भी है कि चाहे जितनी भी तानाशाही वाली सरकार हो, वो तानाशाही सत्याग्रह से कांपती है, वो तानाशाही संवाद से कांपती है। वो संवाद में बेशक वक्त लगे, मगर उस संवाद से उसे डर लगता है। वो संवाद बदस्तूर बने रहना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेरे साथ शरीक हुए। अपने दर्शकों से भी मैं जानना चाहूंगा कि इंडिया की बात के बारे में आपकी क्या राय है। अभिसार शर्मा, भाषा और उर्मिलेश को दीजिए अनुमति। नमस्कार।